Good morning and welcome back to channel student. तो हम लोगों ने क्लास टेंथ का साइंस का जो चैप्टर टेन था, प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, है ना, इसका हम लोगों ने कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन किया। अब और भी कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो कुछ बच गया था उस वीडियो में, उसको पूरा कंप्लीट करेंगे आज। जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर से, क्लास टेंथ जो है चैप्टर टेंथ साइंस का प्रकाश परावर्तन तथा अपवर्तन, इसको पूरा आज कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, क्योंकि इससे पहले हम लोगों ने जो किया वो था दर्पण से। तो आप लोग अगर वो वीडियो को नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, आप वहाँ से जा कर के देख लीजिएगा, ठीक है। या फिर एंड स्क्रीन पे भी आपको दिख जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। तो जो हम लोग का एंड हुआ था यहीं पे कि चित्र में परावर्तन कोण का मान बताना था, इसमें हम लोगों ने पढ़ा था दर्पण के बारे में कि दर्पण दो तरह का होता है, अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण, ठीक है। इसी को हम लोग कंप्लीट किए थे। अब हम लोग आज कम स्टार्ट कर रहे हैं लेंस का, ठीक है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहें, क्योंकि ये आपके एग्जाम के लिए, बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें जो भी क्वेश्चन को छाटा गया वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में अच्छा मार्क्स ला सकते हैं। सारे क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप ही हैं, और फिर अगर सब्जेक्टिव में भी आता है तो वन नंबर का या टू मार्क्स का जो आता है, वन लाइनर जैसा, एक लाइन में लिखने वाला, उस तरह का ये क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे कि पहले स्टार्ट करते हैं, उसके बाद हम लोग एमसीक्यू भी करेंगे। अभी थोड़ा वन लाइनर करते हैं, फिर एमसीक्यू भी करेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन हम लोग का, लेंस किसे कहते हैं? तो लेंस क्या है, अगर पूछ दिया कि लेंस किसे कहते हैं, तो दो पा-, पारदर्शक माध्यम द्वारा घिरी सतह को लेंस कहते हैं। ये छोटा सा एक परिभाषा है कि दो पारदर्शक माध्यम द्वारा घिरी सतह को लेंस कहते हैं। हम लोग पढ़े थे कि दर्पण, दर्पण में क्या होता है कि रोशनी अगर प्रकाश जाता है तो टकरा जाता है, ठीक है, प्रकाश इधर नहीं पार करता है। लेकिन लेंस में इसके जस्ट अपोजिट होता है। लेंस में क्या है कि अगर लेंस तो आप लोग देखे होंगे, रोशनी इधर जाता है तो इधर पार करता है, इसीलिए दो परावर्तक सतह है, इधर से भी रोशनी जाए तो इधर पार करेगा, इधर से भी जाए तो इधर पार करेगा, ठीक है। लेंस कितने प्रकार के होते हैं? तो लेंस होते हैं दो प्रकार के, उत्तल लेंस, अवतल लेंस। तो उत्तल लेंस जो होता है वो कुछ इस तरह से दिखता है, ठीक है, और अवतल लेंस कुछ इस तरह से और इस तरह से, ठीक है, नीचे से भी थोड़ा सा रहता है, ये इतना नहीं रहता है, बस फिर भी हल्का सा रहता है। तो ये इस तरह से अवतल लेंस बनता है, ठीक है। चलिए, यहाँ पे भी वही कॉन्सेप्ट है आपका, उत्तल यानी उठा हुआ है, अवतल यानी कि धंसा हुआ है, ठीक है। ये दो लेंस है और इसी दो लेंस से सारा चीज़ को पढ़ना है। देखते हैं कि उत्तल लेंस किसे कहते हैं। तो जिस लेंस के बीच का हिस्सा मोटा तथा किनारा पतला होता है उसे उत्तल लेंस कहते हैं। आप देखिएगा, मतलब हम जैसा ये फिगर बनाए थे इसमें आप देखिएगा ऐसा गोल सा आता है लेंस, बीच में ऐसा जो है ना उठा हुआ भाग होता है, यहाँ पे इस जो सेंटर पॉइंट है इतना दूर उठा हुआ भाग रहेगा और किनारा किनारा पतला रहता है किनारे में, यही होता है उत्तल लेंस। इवन आप अपने फ़ोन में भी देखिएगा, अगर, अगर देख पाए तो पीछे जो कैमरा है, पीछे हो या आगे का कैमरा हो, वो आपको उठा हुआ ही नज़र आएगा, ठीक है।
ये उत्तल लेंस है। उसके बाद क्वेश्चन है हम लोगों का कि अवतल लेंस किसे कहते हैं? तो वह लेंस जो बीच में पतला, बीच में क्या पतला होता है और किनारे किनारे से मोटा होता है, उसे अवतल लेंस कहते हैं। इसी तरह से मतलब बीच में पतला और किनारे किनारे जो है मोटा भाग रहेगा, इसको कहते हैं हम लोग अवतल लेंस। आगे क्वेश्चन है, लेंस का प्रकाश केंद्र किसे कहते हैं? तो लेंस का प्रकाश केंद्र, लेंस का मध्य बिंदु प्रकाश केंद्र, लेंस का मध्य बिंदु प्रकाश केंद्र कहलाता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन है, लेंस की फोकस दूरी से आप क्या समझते हैं? लेंस का फोकस दूरी, तो लेंस के प्रकाश से फोकस की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। तो प्रकाश से फोकस की दूरी को फोकस दूरी कहेंगे, ठीक है। फिर लेंस की क्षमता का मात्रक क्या है? तो लेंस की क्षमता का मात्रक डायोप्टर है, ठीक है, ये याद रखिएगा। लेंस के दो उपयोग, तो लेंस का दो उपयोग क्या क्या है? तो एक तो चश्मा में लगा होता है, सूक्ष्मदर्शी यानी माइक्रोस्कोप, है ना, माइक्रोस्कोप में भी लगा होता है, और भी बहुत सारा है। आप फ़ोन में भी कह सकते हैं कि फ़ोन में भी लेंस लगा हुआ रहता है, ठीक है। उसके बाद क्या उत्तल लेंस की फोकस दूरी धनात्मक या ऋणात्मक होती है? तो हाँ, उत्तल लेंस की जो फोकस दूरी है वो धनात्मक होती है। ये हमेशा याद रखिएगा कि उत्तल लेंस का फोकस दूरी प्लस में रहेगा और अवतल लेंस का फोकस दूरी माइनस में, ठीक है। उत्तल का प्लस, अवतल का माइनस। क्या अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है? तो हाँ, अवतल लेंस की फोकस दूरी ऋणात्मक होती है। ये एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है, याद रखिएगा, क्योंकि इससे एक छोटा सा न्यूमेरिकल पूछा जाता है, आपसे लेंस का पावर पूछा जाता है, तो बस आप लेंस का पावर बना दीजिएगा ना, उसमें भी कंफ्यूजन कर देगा प्लस और माइनस से बस, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट याद रखिए कि उत्तल लेंस यानी प्लस, अवतल लेंस यानी कि माइनस। अब है लेंस का सूत्र लिखिए। ऑब्जेक्टिव में ये लेंस का सूत्र भी पूछ सकता है, तो याद रखिएगा one by V minus one by U equal to one by F, ठीक है। ये है आपका लेंस का सूत्र, जहाँ पे आपको बता दिया गया है कि भी क्या है, प्रतिबिंब की दूरी है, यू क्या है, वस्तु की दूरी है, और एफ फोकस दूरी है, ठीक है। लेंस की क्षमता किसे कहते हैं? तो लेंस की क्षमता लेंस की फोकस दूरी का व्युत्क्रम होता है, ठीक है, यही है लेंस की क्षमता। और उत्तल लेंस में प्रतिबिंब का प्रकृति कैसा होता है? तो उत्तल लेंस में जो प्रतिबिंब का प्रकृति होता है वो वस्तु से छोटा होता है। मान लीजिए कोई वस्तु इतना बड़ा है तो उत्तल लेंस में वही वस्तु छोटा नजर आएगा, ठीक है, सीधा दिखता है और काल्पनिक दिखता है। फिर लेंस के कितने फोकस होते हैं? तो लेंस का दो फोकस होता है, ठीक है। आगे आ जाइए, अब ऑब्जेक्टिव कुछ टाइप क्वेश्चन है, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को कुछ देख लेते हैं। उससे पहले अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा है तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करते रहिएगा तो मुझे काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा और इस तरह का आपके लिए वीडियो जो भी इंपॉर्टेंट टेंथ क्लास का वीडियो हम अपलोड करते रहेंगे। चलिए अब आगे देखते हैं ऑब्जेक्टिव में।
फोटोग्राफी कैमरा का अभिदृश्यक होता है, तो फोटोग्राफी कैमरा जो होता है जिसे हम लोग फोटो क्लिक करते हैं या जो फ़ोन में भी कैमरा है उसका अभिदृश्यक कैसा होता है, तो वो होता है हम लोगों का अवतल दर्पण, ठीक है। आ, मतलब ये आप ऑप्शन चूज कीजिएगा, घ नंबर अवतल दर्पण। उसके बाद आवर्धक लेंस के रूप में निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? आवर्धक लेंस में हम लोग जो उपयोग करते हैं वो है उत्तलावतल लेंस, उत्तल और अवतल दोनों को मिक्स किया हुआ है, उत्तल अवतल लेंस, ठीक है। उसके बाद सरल सूक्ष्मदर्शी लेंस का सामान्य रूप से महत्तम आवर्धन क्या होता है? तो सरल सूक्ष्मदर्शी जो होता है, छोटा सा सरल, उसका जो है टेन एक्स होता है आवर्धन। यानी टेन एक्स कहने का मतलब है कि आप फ़ोन में भी देखते हैं ना कितना मेगापिक्सल का कैमरा है, तो eight megapixel, twelve megapixel, fifty megapixel, इस तरह से जो मेगापिक्सल वही है आपका महत्तम आवर्धन मेगापिक्सल पावर होता है। आप उसको जितना घुमाइए टेन एक्स, फोर एक्स, या फिर जो पबजी खेलने वाले हैं वो तो और अच्छा से समझ पाएंगे कि आप लोग जब पबजी में सेट करते थे कितना टू एक्स मिलता था, फोर एक्स मिलता था, है ना, एट एक्स मिलता था। तो उसी तरह जो सरल सूक्ष्मदर्शी होता है उसका पावर मतलब महत्तम आवर्धन जो है वो टेन एक्स होता है, ठीक है। दस गुना तक आप उसको बढ़ा सकते हैं। हुआ है कि किसी लेंस की क्षमता minus one point five D हो तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी, ठीक है। फोकस दूरी बोला है निकालने के लिए, तो हम लोग यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेते हैं। हाँ, यहीं पे सॉल्व करते हैं, देखिएगा कैसे इसको सॉल्व करना, बहुत सिंपल है। पहले तो देखिए पावर इक्वल टू क्या होता है फार्मूला, वन बाय एफ, है ना, पावर बराबर एक बटा फोकस दूरी। तो अगर फोकस दूरी निकालना हो तो, तो एफ बराबर वन बाय पी, ठीक है, फोकस दूरी बराबर एक बटा पावर, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग जो है नंबर बैठाते हैं, तो यहाँ पे हम लोग हंड्रेड लिखेंगे, हंड्रेड बाय वन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब ये पॉइंट को अगर हमको हटाना है, ये ज़ीरो ही है, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, ये ज़ीरो ही है। अगर इस पॉइंट को हम लोग हटाते हैं, रुक जाइए थोड़ा सा इसको क्लियर कर देते हैं, हंड्रेड, ठीक है, बटा वन पॉइंट फाइव, अगर इस पॉइंट को हटाएंगे तो ऊपर में एक ज़ीरो बैठ जाएगा। अभी हम इसको पाँच से काट देते हैं तो दो सौ बार में कट गया और ये जो है तीन बार में कट गया, तो क्या आया दो सौ बटा तीन। अब इसको डिवाइड कर देते हैं, तो तीन से जब दो सौ को डिवाइड करेंगे तो तीन छः अठारह बचा बीस, तीन छः अठारह बचा दो, तो पॉइंट बैठाएंगे और फिर बीस आ गया तो तीन छः अठारह, ये रिपीट करते जाएगा। तो जो है आपका ये आंसर सिक्स सिक्स पॉइंट सिक्स वही आ रहा है, ठीक है, ग ऑप्शन। और ध्यान में क्या रखें, माइनस में था तो माइनस में ही आंसर आएगा, या प्लस में भी देखिए आंसर दिया है, ये सिर्फ आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है, ठीक है। तो ये माइनस में जो दिया हुआ है यही है आंसर। उसके बाद आइए फिफ्थ नंबर, यह लेंस हमेशा काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है। तो कौन सा लेंस काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है, अभी हम लोगों ने पढ़ा, तो अवतल लेंस काल्पनिक प्रतिबिंब बनाता है, ठीक है। उसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि जब प्रतिबिंब उत्तल लेंस के टू एफ पर हो तो प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। जब प्रतिबिंब उत्तल लेंस का दो टू एफ पे हो तो प्रतिबिंब कहाँ पे बनेगा, तो ये जो प्रतिबिंब है वो बनेगा टू एफ पर ही, ठीक है।
अब सेवन नंबर क्वेश्चन देखिए कि 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस की क्षमता ज्ञात करें, ठीक है। 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी है, तो ये भी उसी तरह का नॉर्मल क्वेश्चन है। तो यहाँ तो इजी है कि power equal to one by F है, है ना। तो हम यहाँ बैठा दिए हंड्रेड बाय बीस, ठीक है। अब सीधा सॉल्व किए, बीस एकम बीस और बीस पच्चीस सौ। अब जो है उत्तल लेंस, तो उत्तल लेंस हमेशा क्या आता है, प्लस में आता है। अब देखिए यहाँ पे कंफ्यूज करने के लिए दे दिया आपको दो दो ऑप्शन, माइनस फाइव डी होगा या प्लस फाइव डी होगा। तो ये कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर रखना है कि उत्तल लेंस प्लस में होता है और अवतल लेंस माइनस में होता है। तो हमसे उत्तल लेंस पूछा था तो प्लस में है, तो ये आपका ग नंबर ऑप्शन सही है बिल्कुल, ठीक है। और एक क्वेश्चन आप ये भी जो अगर कर सकते हैं कि जैसे यहाँ पे हम वन बाय एफ बोल रहे हैं तो हंड्रेड क्यों लिखें, हंड्रेड इसलिए लिखें क्योंकि यहाँ पे बीस सेंटीमीटर है, तो सेंटीमीटर है तो मीटर के चलते मीटर में बदलने के लिए हम लोग हंड्रेड लिखें ऊपर में, ठीक है। ये क्लियर रखिएगा आप लोग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद हम लोग एट नंबर क्वेश्चन देखिए कि किसी लेंस की क्षमता पी दर्शाता है, किसी लेंस की क्षमता पी क्या दर्शाता है, तो वही पावर इक्वल टू क्या हो जाएगा, तो power equal to one by F, ठीक है। सेकंड ऑप्शन चूज कर लीजिएगा। नाइन्थ क्वेश्चन है कि एक डायोप्टर उस लेंस की क्षमता है जिसकी फोकस दूरी है। अब यहाँ पे फिर से वही लेंस का क्षमता दे दिया है एक डायोप्टर, तो आपको उसका फोकस दूरी निकालना है। तो फोकस दूरी देखिए क्या हो जाएगा, फिर से अगर आप चाहें तो सॉल्व कर सकते हैं। P equal to one by F है अगर, और पी आपको दिया हुआ तो एफ बराबर वन बाई पी हो जाएगा, दैट मीन्स कि एक बटा एक, तो एक ही आएगा, एक मीटर, तो एक मीटर आपका आंसर ग नंबर ऑप्शन एकदम राइट हो जाएगा। टेन क्वेश्चन देखिए कि लेंस की क्षमता का मापन किया जाता है, तो लेंस की क्षमता का मापन किस में किया जाता है, डायोप्टर में किया जाता है, ग नंबर ऑप्शन सही है। ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन कि एक लेंस की क्षमता प्लस टू डायोप्टर है तो उसकी फोकस दूरी क्या होगी, फिर से वो क्वेश्चन है, प्लस टू डायोप्टर है तो फोकस दूरी आप लोगों को बताना है। तो ये क्वेश्चन आप अब सॉल्व कर सकते हैं, आप इसको एक प्रैक्टिस कीजिए, हम आपको इसका आंसर बता देते हैं। ये ख नंबर ऑप्शन होगा पॉइंट फाइव मीटर, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व करके देखिएगा। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, पानी के अंदर वायु का बुलबुला व्यवहार करता है, पानी का जो अंदर जो बुलबुला निकलता है वो किस तरह का व्यवहार करता है, तो वो जो है आपका अवतल लेंस का व्यवहार करता है, ठीक है। उसके बाद आप आ जाइए आगे, हाँ तेरह नंबर, लेंस की फोकस दूरी का व्युत्क्रम जब मीटर में मापा जाए तो कहलाता है, क्या कहलाता है आपका, क्षमता कहलाता है। जब मीटर में मापा जाए फोकस दूरी का व्युत्क्रम तो वो क्षमता कहलाता है, वही पावर। उसके बाद चौदह चौदह नंबर क्वेश्चन है कि लेंस की वक्रता त्रिज्या होती है, तो लेंस की जो वक्रता त्रिज्या है वो क्या होती है, तो फोकस दूरी से दो गुनी होती है। ये भी एक याद रखिए कॉन्सेप्ट कि फोकस दूरी से दो गुना होता है लेंस का वक्रता त्रिज्या।
अब आते हैं फिफ्टी नंबर क्वेश्चन कि किसका फोकस आभासी होता है। आभासी कह सकते हैं, काल्पनिक कह सकते हैं, तो किसका फोकस होता है, इसको भी हम लोगों ने अभी ऊपर पढ़ा था। तो अवतल लेंस का जो फोकस होता है वो आभासी होता है। सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है कि एक अवतल लेंस क्षमता शक्ति का सामर्थ्य चार डायोप्टर है, ठीक है, एक अवतल लेंस क्षमता शक्ति का सामर्थ्य चार डायोप्टर है, तो यह क्या होगा, तो सेम यहाँ से फिर से वही है, बता दिया गया है आपको, पावर जो है वो फोर डायोप्टर है, तो क्या आप उसका कैसे मतलब बनाइएगा, वही फिर से क्वेश्चन वही सॉल्व करने वाला है। हंड्रेड बाय अगर आप फोर लेते हैं, नहीं मतलब वन बाय हंड्रेड लेते हैं, क्योंकि ऑप्शन जो है आपको मीटर में दिया हुआ है, सेंटीमीटर में रहता तब हंड्रेड लेने का ज़रूरत था, ठीक है। तो बस वन बाय फोर अगर हम लेते हैं, और क्या चाहिए, हम्म, एक सेकेंड, वन बाई फोर लेते हैं तो करना कुछ नहीं, फोर से डिवाइड कीजिए तो ज़ीरो पॉइंट आ जाएगा, चार दूनी आठ, दो बचा और फिर चार पच्चीस बीस, जीरो पॉइंट टू फाइव है ना, जीरो पॉइंट टू फाइव आपका है, एक सेकेंड, हाँ ठीक है, zero point two five metre focus दूरी का अवतल लेंस होगा, क्योंकि जो पावर आया वो किस चीज़ में, प्लस में है, ठीक है। सेवेंटी नंबर, वस्तु ए में है, ये जो वस्तु ए है मतलब ये जो बना हुआ है क्या है, वस्तु ए, ठीक है, सिक्सटीन में सेवेंटी नंबर है ना, तो वस्तु ए जो है आपका कौन सा लेंस है, अवतल लेंस है, ठीक है, अवतल लेंस, देखिए ये अवतल लेंस है, और नीचे वाला फिर अगर पूछ रहा है तो नीचे में भी आप वही चीज़ देख सकते हैं। एटी नंबर क्वेश्चन कि चित्र में प्रकाशित अवयव पी है, तो वो कौन सा हो जाएगा, जस्ट इसका अपोजिट, उत्तल दर्पण, अच्छा उत्तल लेंस है, उत्तल दर्पण है, तो हम लोगों को अभी याद आया, हम लोगों ने देखा था ये जो है वो उत्तल दर्पण ही है, है ना, उत्तल दर्पण में सारा ऐसे टकराता है, मतलब इधर नहीं, एक सेकेंड, हाँ, उत्तल दर्पण है, ऐसा जाता है, ऐसा जाता है, ठीक है, ऐसा जाता है, तो इसी का ये मिल करके यहाँ पे प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, तो ये हो जाएगा उत्तल दर्पण। 19 नंबर जो क्वेश्चन है कि चित्र में प्रकाशित अवयव जो है वो क्या है, तो वो उत्तल लेंस है, ये आपका उत्तल लेंस है, ठीक है। अब आ जाते आगे 20 नंबर क्वेश्चन कि छोटा आभासी प्रतिबिंब प्राप्त होता है, हो सकता है, छोटा बने आभासी बने किसमें होता है, तो ये होता है उत्तल दर्पण में भी और अवतल लेंस में भी, ठीक है, उत्तल दर्पण में और अवतल लेंस में, यानी क और ख दोनों हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे देखते हैं, आगे में देखिए कुछ और है, प्रकाश का पर अपवर्तन से आप क्या समझते हैं, तो जब प्रकाश की किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में जाती है तो उसी उसकी दिशा में परिवर्तन होता है, यही परिवर्तन प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। ठीक है, समझिएगा, जब प्रकाश की किरण एक पारदर्शी माध्यम से दूसरी पारदर्शी माध्यम में जाती है, ठीक है, तो इसी तो उसी की दिशा में परिवर्तन होता है, तो इससे प्रकाश का अपवर्तन कहलाता है। जैसे कि कह सकते हैं इस तरह से कि ये सपोज दैट है शीशा, है ना, इसके अंदर जो है प्रकाश का रोशनी गया तो ऐसा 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 जाता है। ठीक है, दिशा तो इसका वही है बट टेढ़ा मेढ़ा दिखता है, होता तो वो सीधा है। आप देख सकते हो जैसे पानी में आपको रॉड को डालिए तो आपको टेढ़ा दिखेगा, लेकिन जाता तो वो सीधा ही है। ठीक है, यही प्रकाश का अपवर्तन। अब फिर प्रकाश का अपवर्तन का क्या नियम है कि आपतित किरण, अपरिवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु, आपतन बिंदु पर अभिलंब एक ही तल में होता है। ये तीनों चीज़ जो है, आपतित किरण, अपरिवर्तित किरण और आपतन बिंदु, तीनों जो है एक ही तल में होता है। जैसे मान लीजिए ये तल है, ये आपतित किरण है, है ना, ये आपतित किरण है, तो यही जो बनेगा वो आपतन बिंदु बनेगा और ये जो अभिलंब बनेगा, फिगर को थोड़ा क्लियर कर देते हैं, ये आपतित किरण है, ठीक है, तो ये बनेगा आपका आप आपतित किरण हो गया, आपतन बिंदु हो गया, और यहीं से जो अभिलंब बनता है ऐसा करके, ठीक है, सब एक ही तल में होता है। फिर किन्हीं दो माध्यम के लिए आपतन कोण की त्रिज्या तथा अपरिवर्तित कोण की त्रिज्या का अनुपात स्थिरांक होता है, अर्थात यू जो है इस तरह से इक्वल टू साइन आई बटा साइन आर. ठीक है, अब आते हैं आगे। आगे है क्या आपतन कोण और निर्गत कोण के बीच कोई संबंध है? तो संबंध है, हाँ, I इक्वल टू ई। ठीक है, आपतन कोण बराबर निर्गत कोण। फिर जब किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाए जाए तो क्या होगा? तो किरण अभिलंब से दूर चला जाता है। ठीक है, क्या प्रकाश वेग सभी माध्यम के लिए बराबर होता है? तो नहीं, प्रकाश के वेग सभी माध्यम के अनुसार परिवर्तित होते हैं। ठीक है, हीरा क्यों चमकता है? तो प्रकाश के पूर्ण परावर्तन के कारण हीरा चमकता है। ठीक है, हीरा में क्या है ना, जैसा भी हीरा डायमंड बनता है उसमें जिधर से भी रोशनी पड़े वो पूरा तरह से प्रकाश को क्या करता है, परावर्तित कर देता है, चारों तरफ से फैला देता है, हर तरफ से फैला देता है, इसीलिए हीरा चमकता है। कांच तथा जल का अपवर्तनांक क्या है? तो कांच का अपवर्तनांक थ्री बाई टू है तथा जल का अपवर्तनांक फोर बाई थ्री है। ठीक है, प्रकाश का वेग कांच में क्या होगा? तो प्रकाश का वेग कांच में two into ten to the power eight metre per second. ठीक है, उसके बाद नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश का वेग वेग जल में क्या है? तो जल में जो है प्रकाश का वेग वो है two point two five into ten पे पावर एट मीटर पर सेकेंड। उसके बाद टेंथ नंबर की प्रकाश का वेग हवा में क्या है? तो three into ten to the power eight metre per second. ठीक है, ये तीनों को याद रख लीजिएगा, ऑब्जेक्टिव में आ सकता है। प्रकाश के अपवर्तन का क्या कारण है? तो भिन्न भिन्न रंग के प्रकाश के वेग का भिन्न भिन्न होना। ठीक है, यही है आपका प्रकाश के अपवर्तन का कारण। उसके बाद आ जाते हैं नीचे, अब ऑब्जेक्टिव, कुछ और ऑब्जेक्टिव है, इसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं कि पार्श्विक विस्थापन निर्भर करता है। पार्श्विक विस्थापन किस पे निर्भर करता है? तो ये आपका निर्भर करता है इस पे आई पर भी, आर पर भी, मोटाई पर भी, तो ये इन सभी पर आप कर सकते हैं। उसके बाद आपतन कोण, अपरिवर्तित कोण तथा अपवर्तनांक के बीच में क्या संबंध है, तीनों के बीच में संबंध बताना है। तो तीनों के बीच का जो संबंध है वो है आपका ये साइन आई बटा साइन आर. जब कांच स्लैब के बीच दोनों विपरीत पार्श्व समांतर ना हो तो, अगर नहीं होगा तो, तो सिर्फ वर्ण विक्षेपण होगा, ठीक है, सिर्फ वर्ण विक्षेपण होगा। उसके बाद फोर्थ नंबर, परावर्तन का नियम कौन सा दर्पण में लागू होता है। अब देखिए ये पूछा है परावर्तन का नियम, तो परावर्तन का जो नियम है वो समतल हो चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, सभी पे लागू होता है, ठीक है, इसलिए उपरोक्त सभी में। अब पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है जब प्रकाश जाता है। अब प्रकाश कब जा, कहाँ जाएगा तब पूर्ण आंतरिक परावर्तन होगा। तो प्रकाश जब हीरा में जाता है, हीरे से कांच में, तब है जो कि पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। उसके बाद प्रकाश तंतु किस सिद्धांत पर काम करता है? तो प्रकाश तंतु जो है वो आपका पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे काम करता है। यदि आपतन कोण आई शून्य है तब आपतन कोण होगा, कितना होगा आपतन कोण? तो ये भी आपका शून्य ही होगा, ठीक है, क्योंकि दोनों बराबर होता है। आपतन कोण अपवर्तन कोण के बराबर होता है, अगर ये शून्य होगा तो वो शून्य होगा, ठीक है। और एक हम लोग पढ़े थे आपतित किरण और परावर्तित किरण, ये दोनों से जो बनता है आपतन कोण परावर्तन कोण, ठीक है, वो भी एक ध्यान में रखना है। उसके बाद आगे आते हैं हम लोग एट नंबर क्वेश्चन कि अपवर्तन की इकाई, अपवर्तनांक की इकाई है। तो अपवर्तनांक की जो इकाई होती है वो होती है आ, डिग्री मीटर मीटर डिग्री। अच्छा, इनमें से तो कोई नहीं है, ठीक है। आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि अपवर्तनांक की इकाई क्या होती है, ठीक है। बुक में आप लोग पढ़िएगा तो आपको मिल जाएगा, तो ये प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। यदि आपतन कोण निर्गत कोण के बराबर है तब आपतन कोण क्या होगा? तो आपतन कोण अगर निर्गत कोण के बराबर होगा तो आपतन कोण क्या बनेगा आपका? आपतन कोण, ये कहना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक है, तो ये कहा नहीं जा सकता है। उसके बाद प्रकाश का रंग किससे निर्धारित होता है? तो प्रकाश का जो रंग है वो निर्धारित होता है आवृत्ति से। फिर जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तब आपतन कोण से अपवर्तन कोण होता है, क्या होता है? बड़ा होता है, ठीक है। फिर प्रकाश किरण अभिलंब से दूर चली जाती है, तो प्रकाश किरण जब अभिलंब से दूर चली जाती है जब वो विरल माध्यम में जाए, ठीक है। उसके बाद अपवर्तन के नियम है, अपवर्तन का कितना नियम है? तो दो ही नियम है, ठीक है।
प्रकाश का अपवर्तन होता है। प्रकाश का अपवर्तन दूसरे माध्यम में होता है। यदि आप आपतन कोण बढ़ाते हैं तो अपवर्तन कोण का मान क्या होता है? अपवर्तन कोण का मान भी आपका बढ़ता है। ठीक है, ये क्लियर आप रखिएगा, बढ़ता है। तो इस तरह से हम लोगों का ये जो है ऑब्जेक्टिव जितना था चैप्टर टेन का प्रकाश अपवर्तन तथा परावर्तन, इसका सारा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। अब हम लोग इसके बाद का जो चैप्टर है उसको भी देखेंगे। सारा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों का ऑब्जेक्टिव जो जो है इंपॉर्टेंट उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे, क्योंकि आपका जो प्रकाश चैप्टर है इससे ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा और न्यूमेरिकल भी रहेगा, तो उस पर भी फोकस हम लोगों को करना है। और आई थिंक जो अभी हम लोग इसमें दो चैप्टर मिक्स हो गया है, आपका प्रकाश का भी और कुछ ना कुछ क्वेश्चन जो है आपका वो मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार का भी क्वेश्चन इसमें मिक्स हो गया है। ठीक है, तो इसको अपना बढ़िया से कर लेना है। और मैथ का भी चल रहा है, मैथ में जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है उसको आप देख लीजिएगा। तो प्लेलिस्ट हम आपको एंड स्क्रीन पर शो कर देंगे, वहाँ से आप लोग जा कर के देख लीजिए और बढ़िया से तैयारी कीजिए एग्जाम का। चलिए फिर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।